हाई फ्रेंड्स तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि रिंग टॉन में अपने मन पसंद का सौंग कैसे सेट करें रिंग टॉन में अपने चोईस का गाना कैसे लगाए वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कॉमेट जरूर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक अपने भाई का चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियें तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबाईएगा तो दोस्तो रिंग टॉन में अपने चोईस का किसी भी सौंग को सेट करना है तो इसके लिए हमें अपने फॉन में सेटिंग को ओपन करना है जैसे कि दोस्तो मैं यहाँ पर अपने फॉन में सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तो हमारे सामने कुछ इस परकार का पेज ओपन हो जाएगा तो अब दोस्तो यहाँ पर हमें काफी सारा setting मिलेगा जैसा कि दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो दोस्तो यहाँ पर मैं आपको जनकारी के लिए बता दूँ कि अगर आप अपने phone में पहली बार ringtone लगाना चाहते हैं तो इसके उपर मैं already वीडियो बना दिया हूँ और वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के description में दे दिया हूँ तो दोस्तो हमें अपने ringtone में अपने 24 का song set करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तो यहाँ पर हमें इस तरीके से scroll run करके नीचे आना है नीचे आने के बाद दोस्तो यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमें एक setting मिलेगा sound and vibration देख सकते हैं दोस्तो तो अब यहाँ पर हमें sound and vibration पर click करना है और दोस्तों अगर आपको यहाँ पर sound and vibration नहीं मिलता है तो फिर आप यहाँ पर search करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं इस पर tap करने के बाद यहाँ पर आप type करेंगे sound and vibration जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मैं यहाँ पर type किया हूँ sound and vibration अब यहाँ पर हमें sound and vibration पर click क दिखा देता हूं यहां पर मैं सर्च किया है रिंग टॉन तो यहां पर आ चुका है रिंग टॉन तो अब यहां पर हम रिंग टॉन पर भी किलिक कर सकते हैं यहां पर दोस्तों मैं sound and vibration पर किलिक करता हूं दोनों एक ही परकार की setting होती हैं मैं आपको बता दिया हूं ताकि पर हमें font ringtone पर click करना है उसके बाद दोस्तो हमारे सामने कुछ इस परकार का page open हो जाएगा तो अब दोस्तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा scroll down करके नीचे आना है नीचे आने के बाद दोस्तो यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमें एक option मिलेगा ringtone देख सकते हैं दोस्तो तो अब दोस्तो यहाँ पर हमें इसी arrow वाले option पर click करना है देख सकते हैं ringtone पर click करने के बाद दोस्तो यहाँ पर हमें क्या करना है दोस्तो यहाँ पर हमें अपना file को select करना है जिस भी file में जो भी song है और उस song को हम अपने ringtone में set करना चाहते हैं तो वो file यहाँ पर हम choose करे के बाद दोस्तों यहां पर आपको उस स्वांग को चूच करना है जिस स्वांग को आप अपने रिंग्टॉन में सेट करना चाहते हैं तो यहां पर दोस्तों मैं यह वाली स्वांग है जिससे हमें अपने रिंग्टॉन में सेट करना है तो मैं यहां पर इस रिंग्टॉन पर किलिक करता हूं पर किलिक करने के बाद दोस्तों यहां पर हमें ओके पर किलिक करना है ओके पर किलिक करने के बाद दोस्तों यहां पर देख सकते हैं कि जो रिंग टॉन में अभी चूच किया हूं वो रिंग टॉन यहां पर आ चुका है तो अब यहां पर हमें इस अपलाई प को set करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम sim 2 select करेंगे, तो यहाँ पर मैं sim 1 select करता हूँ, sim select करने के बाद दोस्तो यहाँ पर देख सकते हैं, आपने 24 का ringtone मेरे sim 1 पर लग चुका है, देख सकते हैं दोस्तों, तो कुछ इस तरीके से आप अपने 24 के हिसाब से, किसी भी स्वंग को आप अपने रिंग टॉन में लगा सकते हैं सेट कर सकते हैं उमीद करता हूँ दोस्तों कि वीडियो अच्छी लगे हो वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक कॉमेट जरूड कीजिए और अगर आपने अभी तक आरे ट्रिक चनल को सब्सक्राइब नहीं चैने तो सब्सक्राइब कर दिजिए तो चलिए फ्रेंज फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए ट्रिक के साथ